प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी इस वक्त गुजरात में हैं तीन परियोजनाओं का उन्होंने उद्धाटन किया है और इस वक्त सम्भूदुत कर रहे हैं। सीधे आपको सुखते हैं। गुजरात के किसानों की आवशक्ता को दी गई है। बिजली के खेत्रे में बर्षों से गुजरात में जो काम हो रहे थे वो इस योजना का बहुत बड़ा आधार बने हैं। एक समय था जब गुजरात में बिजली की बहुत किल्लत रहती थी। 24 गंटे बिजली देना बहुत बड़ी चुनोती थी। बच्चों की पड़ाई हो, किसानों के लिए सिंचाई हो, उद्योकों के लिए कमाई हो, ये सब कुछ इस एक कारण से बहुत प्रभावित होता था। ऐसे में बिजली के उत्वादन से लेकर ट्रांस्मिशन तक हर प्रकार की कैपिसिटी तैयार करने के लिए मिशन मोड पर काम किया गया। गुजरात देश का पहला राज्य था, जिसने सौर उर्जा के लिए एक दसक पहले ही व्यापक नीती बनाई थी। जब साल 2010 में पाटन में सोलार पावर प्लांट का उद्गाटन हुआ था, तब किसी ने कल्पना भी नहीं कि थी कि एक दिन भारत दुनिया को वन सन, वन वर्ल्ड, वन ग्रीड उसका रास्ता दिखाएगा। आज तो भारत, सोलर, पावर के उत्पादन और उप्योग दोनों के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में हैं। बिते छे सालों में देश सौर उर्जा के उत्पादन के मामले में दुनिया में पाँचवे नमबर पर पहुँच चुका है और तेजी से आगे बढ़ रहा है। भाई और बहनों, जो गाउं से नहीं जुड़े हैं, खेती से नहीं जुड़े हैं, उन मेंसे बहुत कम को ही पता होगा कि किसानों को सिंचाई के लिए ज़्यादा तर रात में ही बिजली मिलती है। ऐसे में खेत में सिंचाई के समय किसानों को राद भर जागना पड़ता है। जुनागड और गीर सोमनाज जैसे इलाकों में जहां से किसान सुर्योदय योजना शुरू हो रही हैं, वहां तो वाइड लाइफ, जंगली जानवरों का भी भहुत जादा खत्रा रहता है। इसलिए किसान सर्वोदय योजना न सिर्फ राज्य के किसानों को सुरक्षा देगी, बल्कि उनके जीवन में नया सवेरा भी लाएगी। किसानों को रात के बजाए, जब सुबह सुर्योदय से लेकर के रात नौ बजे के दोरान त्री फेज बिजली मिलेगी, तो यह नया सवेरा ही तो है। मैं गुजरात सरकार को इस बात के लिए भी बढ़ाई दूँगा कि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभावित किये बिना ट्रांस्मिशन की बिलकुल नई केपसिटी तयार करके यह काम किया जा रहा है। इस योजना के तहट अगले दो तिन वर्षों में लगभग साड़े तीन हजार सरकीट किलोमिटर नई ट्रांस्मिशन लाइनों को बिशाने का काम किया जाएगा। मुझे बताया गया है कि आने वाले कुछ दिनों तक हजार से जादा गाउं में ये योजना लागु भी हो जाएगी। इन में भी जादा गाउं आदिवासी बाहुले इलाकों में हैं। जब इस योजना का पूरे गुजरात में विस्तार हो जाएगा तो ये लाखों किसानों के जीवन को उनकी रोजमरा की जिन्दगी को पूरी तरह बदल देगी। साथियों, किसान की आय दो गुनी करने के लिए लागत कम करने के लिए उनकी परेशानी कम करने के लिए बदलते समय के साथ हमें अपने प्रयास बढ़ाने ही रहूंगे। किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी देना हो या फिर हजारों किसान उत्पादक संगों का निर्मान सिंचाई की अटकी हुई परियोजनाओं को पूरा करने का काम हो या फिर फ़सल बिमा योजना में सुधार यूरिया की सत प्रतिशत नीम कोटिंग हो या फिर देश भर के करोडों किसानों को सॉयल हेल्थ कार इसका लक्ष यही है कि देश का एग्रिकल्चर सेक्टर मजबूत हो किसान को खेती करने में मुश्किल न हो इसके लिए निरंतर नई नहीं पहल की जा रही है देश में आज अन्न दाता को उर्जा दाता भी बनाने के लिए काम किया जा रहा है कुसुम योजना के तहट किसानों किसान उत्पादक संग एपियोस कोपरेटिवस पंचायतों ऐसे हर संस्थानों को बंजर जमिन पर छोटे छोटे सोलर प्रांट लगाने में सहायता दी जा रही है देश भर के लाखों किसानों के सोलर पंपों को भी ग्रीड से जोड़ा जा रहा है इससे जो बिजनी खेतों में पैदा होगी उसको किसान जरूरत के हिसाब से अपनी सिंचाय के लिए उप्योग कर पाएंगे और अतिरिक्त बिजनी को बेज भी पाएंगे देश भर में करीब साड़े सत्तर लाख किसान परिवारों को सोलर पंप लगाने में मदद की जा रही है इससे किसानों को सिंचाय की सहुलियत भी मिलेगी और उन्हें अतिरिक्त आए भी हो जाएगी साथियों गुजरात ने तो बिजनी के साथ साथ सींचाय और पीने के पानी के खेत्र में भी शांदार काम किया है इस कारकम में जुड़े हम सभी जानते हैं कि गुजरात में पानी की क्या स्थिती थी बजेट का बहुत बड़ा खर्चा सालों तक पानी के पीछे ही खर्चना पड़ा है ये बहुत लोगों को अंदाज नहीं होगा कि गुजरात पर पानी के पीछे आर्थिक बोज बहुत बड़ा रहता था बीते दो सब्सकों के प्रयासों से आज गुजरात के उन जीलों उन गाउं तक भी पानी पहुँच गया है जहां कोई पहले सोज भी नहीं सकता था के जल को गुजरात के सुखा का स्थेक्टरों तक पहुचा रही नहरों के नेटवर्क को देखते हैं वाटर गीड्स को देखते हैं तो गुजरात के लोगों के प्रयासों पर गर्व होता है गुजरात के करीब 80% घरों में आज नल से जल पहुँच चुका है बहुत जल्द गुजरात देश के उन राज्यों में होगा जिसके हर घर में पाइप से जल पहुचेगा ऐसे में जब आज गुजरात में किसान सर्वोदय योजना शुरू हो रही हैं तो सभी को अपना एक प्राण एक मंत्र फिर दोहराना है यह मंत्र है पर ड्रॉप मौर क्रॉप का जब किसानों को दिन में बिजली मिलेगी तो हमें ज्यादा से ज्यादा पानी बचाने पर भी उतना ही जोड़ देना है वरना ऐसा नहों कि चलो भे बिजली आईए पानी बहरा है हम आराम से बैटें फिर तो गुजरात बरबाद हो जाएगा पानी खतम हो जाएगा जिंद की मुश्किल हो जाएगी दिन में बिजली मिलने की वज़े से किसानों के लिए भी माइक्रो इरिकेशन की विवस्ताय करना आसान होगा गुजरात ने माइक्रो इरिकेशन के खेत्र में काफी प्रगति की हैं टपक सिंचाई हो या स्प्रिंकलर हो किसान सर्वोदय योजना से इसके और विस्तार में मदद मिलेगी भाई और भेनों गुजरात में आज सर्वोदय के साथ ही आरोग्योदय भी हो रहा है ये आरोग्योदय अपने आप में एक नया नजराना है आज भारत के सबसे बड़े कार्डियार्ट अस्पताल के रूप में UN मेता इंस्टिटूटर अप कार्डियोलोजी एंड रिसर्च सेंटर का लोकारपड किया गया है ये देश के उन चुनिंद अस्पतालों में से हैं जिसमें वर्ल क्लास इंस्पास्रक्टर भी है और उतनी ही आधुनिक हेल्ज फैसिलिटी भी है बदलती लाइफस्टाइल के कारण हाट से जूड़ी समस्या को हम देख रहे हैं दिन और दिन बरती चली जा रही वन छोटे बच्चों में हो रही है ऐसे में ये अस्पताल गुजराती नहीं देश भर के लोगों के लिए बहुत बड़ी सुविदा है भाई और भेनों बीते दो दस्वकों में गुजरात ने आरोग्य के एक शेत्र में भी अभुत पुर्व काम किया है चाहे वो आधुनिक अस्पतालों का नेटवर्ग हो मेडिकल कॉलेज हो या हेल्थ सेंटर्स हो गाउं गाउं को बहतर स्वास्त सुविदाओं से जोडने का बहुत बड़ा काम किया गया है बीते छे सालों में देश में स्वास्त सेवा से जुड़ी योजनाएं शुरू हुई है उनका भी लाप गुजरात को मिल रहा है आईश्यमान भारत योजना के तहट गुजरात के 21 लाख लोगों को मुप्त इलाज मिला है सस्ती दवाई लेने वाले सवा पांसो से जादा जनवसदी केंद्र गुजरात में खुल चुके हैं इसमें से लगबग 100 करोड रुपय की बचत गुजरात के सामान्य मरीजों को हुई है भाईयों और भेनों आज गुजरात को जो तीसरा उपहार मिला है उससे आस्ता और परेटन दोनों ही आपस में जुड़े हुई हैं गिर्नार परवत पर मां अम्बे भी विराज्ती है गुरतनाग शिखर भी है गुरुद तात्रे का शिखर भी है और जैन मंदीर भी है यहां के हजारों सीधियां चड़कर जो सिखर पर पहुंचता है वो अदबूत शक्ती और शांती का अनुभव करता है अब यहां विश्वस्तरिय रोप्वे बनने से सबको सुविधा मिलेगी सबको दर्शनों का अउसर मिलेगा अभी तक मंदीर तक जाने में जो पाँच पाँच साथ साथ घंटों का समय जगता था वो दुरी अब रोप्वे से साथ आठ मिनिट में ही तै हो जाएगी रोप्वे की सबारी एडवेंचर को भी बढ़ाएगी उत्सुकता भी बढ़ाएगी इस नई सुविधा के बाद यहाँ जादा से जादा स्रद्धालू आएंगे जादा परियटक आएंगे साथियों आज जिस रोप्वे की शुरुवात हुई है वो गुजरात का चौथा रोप्वे हैं बनास काठा में मां अम्बा के दर्शन के लिए पावागड में सत्पुडा में तीन और रोप्वे पहले से काम कर रहे हैं अगर गिनार रोप्वे में रोडे नट काये होते तो यह इतने वर्षों तक अटका नहीं होता लोगों को टुरिष्टों को इसका अलाब बहुत पहले ही मिलने लग गया होता एक राश्ट्र के रूप में हमें भी सोचना होगा कि जब लोगों को इतनी बड़ी सुविधा पहुंचाने वाली व्यवस्ताओं का निर्मान इतने लंबे समय तक अटका रहेगा तो लोगों का कितना नुक्षान होता है देश का कितना नुक्षान होता है अब जब ये गिरनार रौप पर शुरू हो रहा है तो मुझे खुशी है कि हाँ लोगों को तो सुविधा मिलेगी ही स्थानिये युवाओं को रोजकार के भी अधिक आउसर मिलेगी साथियों दुनिया के बड़े बड़े टूरिस्ट डेस्टिनेशन आस्था से जुड़े केंद्र इस बात को स्विकार कर चलते हैं कि हमारे यहाँ ज़्यादा लोग तभी आएंगे जब हम टूरिस्टों को आधिनुक सुविधाय देंगे आज जब टूरिस्ट जहां अभी कहीं जाता है अपने परिवार के साथ जाता है उसे इज अफ लिविंग भी चाहिए होती है इज अफ ट्रावेलिंग भी चाहिए गुजरात में अनेकों जगह हैं जिन में भारत ही नहीं दुनिया का बड़ा टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनने की ख्षमताएं पड़ी हैं अपार संभावनाएं पड़ी हैं में अफ रुषब हैं मैं सब माताओं के स्थानों का उलिख नहीं कर रहा हूं और गुजरात के सभी कोने में इस शक्ती रुपेण माताएं गुजरात को निरंतर आश्रवाद देती हैं अंबाजी हैं पावागर तो है ही है चोटिला चामुंडा माताजी है उम्या माताजी है कच्छमे मातानों मड़ इतने ही याने अनगिनत हम अनुभव कर सकते हैं कि गुजरात में एक प्रकार के शक्ति का वास है कई प्रसिद्ध मंदीर है आस्था के स्थनों के अलावा भी गुजरात में अनेक जगें हैं जिनकी ख्षमता यद्भूत है अभी आपने भी देखा है कि द्वारका के पास शिवराजपूर समुद्री बीश को अंतर राष्टे पहचान मिली है ब्लू फ्लैग सर्टिपिकेशन मिला है ऐसे स्थनों को विक्सित करने पर वहाँ जादा से जादा परियाटक आएंगे और अपने साथ रोजगार के नए आउसर भी लाएंगे आप देखिए सर्दार साहब को समर्पित स्टेची अफ यूनिटी दुनिया की सबसे उची प्रतिमा अब कितना बड़ा टुरिस्ट एट्रेक्शन बन रही है जब ये कोरोना शुरू हुआ उससे पहले ही करीब करीब 45 लाग से जादा लोग स्टेची अफ यूनिटी को देखने जा चुके थे इतने कम समय में 45 लाग लोग बहुत बड़ी बात होती है अब स्टेची अफ यूनिटी को फिर से खोला गया है तो ये संख्या फिर तेजी से बढ़ रही है इसी तरह छोटा सा उदान देता हूं मैं अमदाबाद में काकरिया जील काकरिया तालाब तक पहुंचने वालों की संख्या एक जमाना था वहां से कोई गुजरता नहीं था दूस्ता रास्ता लेता था उसका थोड़ा सा रिनोवेशन किया थोड़ा तूरिस्ट को ध्यानवे रक्तर के व्यवस्थाएं खड़ी की और आज थिती क्या है वहां पर पहुंचने वालों के संख्या अपसालाना पचरतर लाग तक पहुंच रही है अकेले अमदाबाद सहर के मध्य में 75 लाख मध्यंबर्ग निम्न मध्यंबर्ग के परिवारों के लिए यह जगा बहुत आकर्शान का कारण बन चुकी है और अनेक लोगों के रोजी रोटी का कारण भी बनी है यह सारे परिवर्तन टुरिस्टों की बढ़ती हुई संख्या स्थानिय लोगों की आए बढ़ाने भी बहुत मदद करती हैं और टुरिजय में कैसा ख्षेतर हैं जहां कम से कम पूझी लगती हैं और जादा से जादा लोगों को रोजगार मिलता है हमारे जो गुजराती साथी और मैं चाहूँगा विश्व भर में फैले हुए गुजराती बंदु भगिनी को मैं आज आगरस से कहना चाहता हूँ गुजरात के ब्रेंड एमेसेडर बनकर आज पूरी दुनिया में गुजरात के लोग छाय हुई है जब गुजरात अपने यहां नए नए आकर्षण का केंद्र बना रहा है बविश्व भी बनाने वाला है तो दुनिया भर्वे फैले हुए हमारे गुज्जू बंदों से मैं कहूँगा वो हमारे सभी साथी उनकी बातों को पूरी दुनिया में अपने आपी लेकर के चले जाएं दुनिया को आकर सित करें गुजरात के टुरिस्ट डेस्टिनेशन से परिचित कराएं हमें इसी को लेकर आगे चलना है आगे बढ़ना है एक बार फिर सभी गुजरात के मेरे भाईयों भेनों को इन आधुनिक सुविधाओं के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ मांबे के आशिरवात से गुजरात विकास की नई उचाईयों पर पहुँचे मेरी यही प्रार्थना है गुजरात स्वस्थ रहे गुजरात ससक्त बने अने मारे मारा गुजरात ना भाईयों बहनों ने एक दिलनी बात करवी छे अने मने खात्री छे कि मारी आवात ने आप जरूर सतकार सो अने मने साथ आप सो कोरोना वाईरस छे त्या सुधी सावचे रहमूं खुबज जरूरी छे बे गजनी दूरी खुबज जरूरी माक्स पहरवोपन एक दम जरूरी तो शुरुवात अपने भाशन की ब्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने विकास की की तरक्की की गुजराक की लेकिन आंतुनों ने किया कोरोना वाईरस से अभी भी कैसे लोगों को सतर्क रहना है इस नसीहत के साथ लोगों को चैनल स्टेशाम गुजराए याप्स साथ शुब जरूड़ आपस्टक बारोगों कॉजरा है